नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं TV20 NEWS. मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। अपने अपने क्षेत्रों की खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। अब शुरुआत करते हैं आज की ताजा खबरें।
AZAMGARH के अतरौलिया से खबर है, जहां समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के निर्देश पर क्षेत्रीय विधायक डॉक्टर संग्राम यादव के नेतृत्व में सपा कार्यकर्ताओं ने समाजवादी पार्टी कार्यालय अतरौलिया पर हाथरस की बेटी स्मृति दिवस पर मंगलवार देर शाम कैंडल जलाकर श्रद्धांजलि अर्पित की। इस दौरान भाजपा सरकार को जमकर कोसा। हाथरस की बेटी का स्मृति दिवस प्रतीक स्वरूप दीप जलाकर मनाया गया। समाजवादी पार्टी कार्यालय में आयोजित कार्यक्रम में हाथरस की बेटी को श्रद्धांजलि देकर दो मिनट का मौन रखा गया। क्या कुछ कहा डॉक्टर संग्राम यादव क्षेत्रीय विधायक ने, सुनिए।
अध्यक्ष के आह्वान पे आप लोग स्मृति दिवस मना रहे हैं हाथरस हत्याकांड में। आज यहाँ कैंडल मार्च भी निकाला गया इसके बारे में।
देखिए, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश और सारे सहयोगी दलों का आह्वान किया था कि जिस तरह से हाथरस में हमारे दलित समाज की बेटी के साथ अन्याय हुआ और पुलिस के संरक्षण में पेट्रोल डला डाल करके जिस तरह से रातों रात जला दिया गया, अभी तक उस परिवार को न्याय नहीं मिला। भारतीय जनता पार्टी जनता का ध्यान हटाने के लिए, लोगों का ध्यान हटाने के लिए लगातार षड्यंत्र करने का काम करती है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा कि आज उत्तर प्रदेश भूला नहीं है, किस तरह से बेटी के साथ अन्याय हुआ, बेटी को इलाज के अभाव में बेटी दर दर ठोकरें खाती रही, एफआईआर तक दर्ज नहीं हुए, सीबीआई की जांच की सिफारिश हुई, अभी तक जो अपराधी हैं उन्हें सजा तक नहीं मिली और वो बेटी दम तोड़ दी। तो किस तरह से अमानवीय व्यवहार करके रातों रात उस बेटी को ले जा करके पेट्रोल छिड़क के जलाया गया था। तो आज हम इसके माध्यम से उत्तर प्रदेश के लोग आज भारतीय जनता पार्टी को सचेत करना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश तुम्हारे अत्याचार से कराहता है, उत्तर प्रदेश वो भूला नहीं है उस बेटी को। उस बेटी के इंसाफ के लिए आज समाजवादी पार्टी अतरौलिया का नौजवान आकर के जिस तरह से न्याय की अपील किया है, जिस तरह से सरकार के खिलाफ जो सरकार लगातार अपराधियों को बचाने में लगी है, उस सरकार को सचेत करने का काम किया है कि समय रहते कि बेटी के हत्यारों के और जो बेटी के साथ गलत काम किए थे ऐसे लोगों को अगर आप सजा नहीं देंगे तो 2022 में जो बदलाव की बयार है, जब अखिलेश यादव जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे तो ऐसे लोग अत्याचारियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने का काम करेंगे। हम आज अपनी अतरौलिया समाजवादी पार्टी की तरफ से ऐसी बहादुर बेटी को भावभीनी श्रद्धांजलि।